जय श्री कृष्णा दोस्तों, हमारे वी एस शर्मा भारद्वाज चैनल में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम पुत्र प्राप्ति या मनोवांछित संतान प्राप्ति के लिए आपको ऐसा उपाय बता रहे हैं कि इस उपाय को आप किसी भी शुभ दिन कर सकते हैं और आपको ये उपाय केवल तीन बार करना है। एक बार में भी ऐसा दिखाई तीन बार का ये टोटका है। इससे क्या होता है कि अगर हमारी कुंडली में पुत्र प्राप्ति में, संतान प्राप्ति में किसी ग्रह के कारण रुकावट आ रही है तो वो रुकावट भी दूर होगी। आपको केवल इस पेड़ का फूल लेकर के तुलसी के नीचे दबाना है। दोस्तों, आप जानते हैं कलप वृक्ष कलप वृक्ष जो है समुद्र मंथन के समय उत्पन्न हुआ था, जो देवताओं का प्रिय था। कलप वृक्ष के नीचे बैठकर के जो भी इच्छा बोली जाती थी वो सब इच्छाएं पूरी हो जाती थी। दोस्तों, उसी कलप वृक्ष का जो अंश है, जिसे जो है परजात का पौधा भी कहते हैं, परजात कलप वृक्ष को कहा जाता है और हिंदी भाषा में उसे हर श्रृंगार का पौधा कहते हैं। हर श्रृंगार का पौधा जो हमने पहले भी वीडियो में बताया था, पौधा घर पर लगाना चाहिए। हर श्रृंगार के जो फूल आपको दिखाई भी दे रहे हैं, हर श्रृंगार का ये फूल लेकर के तीन या पांच फूल लें, किसी भी शुभ दिन कर सकते हैं आप। शुक्ल पक्ष में करें, सोमवार, गुरुवार, बुधवार, या आप जो है एकादशी के दिन कर सकते हैं, पूर्णमासी के दिन कर सकते हैं, संक्रांति को कर सकते हैं। तीन या पांच फूल लें और उन्हें तोड़ करके उस समय तोड़ते समय इस वृक्ष से प्रार्थना करें कि हे कलप वृक्ष, आप प्रत्येक मनोकामना पूरी करने वाले हो, आप समुद्र मंथन से उत्पन्न हुए हो, हमारी भी पुत्र संतान प्राप्ति की मनोकामना पूरी करो। कहकर के उन वृक्ष फूलों को लेकर के ठाकुर जी के सामने बैठ जाएं और आपको जो है इक्कीस बार संतान गोपाल मंत्र का जाप करना है। अगर संतान गोपाल मंत्र का जाप करके, जाप करने के बाद में उन फूलों को अपने मस्तक से इक्कीस बार स्पर्श करना है। स्पर्श करके तुलसी माता के सामने जाएं और तुलसी माता को प्रणाम करके, हे मातेश्वरी, आप भगवान श्री हरि विष्णु की अर्धांगी हो, पटरानी हो, भगवान श्री कृष्ण के अति प्रिय हो, तुम्हारे बिना भगवान भोग भी स्वीकार नहीं करते, आप हमारी मनोकामना पूरी करें, आप बाल गोपाल की हमको प्राप्ति कराएं। कह के तुलसी माता को जल चढ़ाएं, तुलसी माता को टीका लगा के फिर तुलसी माता की नीचे मिट्टी हटा करके उन फूलों को दबा दें। दबा करके अगर आपका गमला है तो उसे खिसका के उसकी चार परिक्रमा कर लें, और परिक्रमा का स्थान नहीं है तो आप नमस्कार ही कर लें।
उपाय को इस प्रकार से आप करें। दोस्तों देखना, इस उपाय को करने से निश्चित रूप से पुत्र की प्राप्ति होती है। अगर आप इस उपाय को करके उस दिन से जब तक ये तीन बार उपाय नहीं होते, आप 40 दिन का चलिया तुलसी के नीचे घी का दीपक भी जला दें नित्य प्रति साथ में, कि ज्यादा समय कोई नहीं लगता है, रोज दीपक जलाना है, जल चढ़ाना, दीपक जलाना, तो देखना आपकी मनोकामना जरूर पूरी होगी। चलिए कल नहीं, मासिक धर्म बीच में आ जाता है तो उन दिनों को छोड़ दें, आगे दिन बढ़ा दें। दोस्तों ये उपाय करने से आपकी पुत्र प्राप्ति से संबंधित मनोकामना पूरी होगी। आप इस उपाय को करें। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर करें। आगे की वीडियो में जानकारी के साथ मिलते हैं। आप सभी को जय श्री कृष्ण।